आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। ठंड बहुत है भाई। vladimir putin ने ceasefire अनाउंस किया है, 36 घंटे का ceasefire, 36 आवर्स। मैं अनाउंस करता हूं कि 6 जनवरी 12 बजे दोपहर से लेकर 7 जनवरी रात 12 बजे तक ceasefire होगा, क्योंकि ऑर्थोडॉक्स क्रिसमस, क्रिसमस जो है वो मनाया जा रहा है। ऑर्थोडॉक्स चर्च हम सबको पता है कि जो क्रिश्चियनिटी के ओरिजिनल बिलीफ पे है, हम सबको पता है ना क्रिश्चियनिटी जो है भाई जीसस क्राइस्ट के बर्थ के बाद और जब उनको क्रूसीफाई किया था तब उसके बाद उनकी टीचिंग्स पे <clears throat> वो बेस्ड है। और जब जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ा तो वैसे वैसे क्रिश्चियनिटी में मतलब जो कैथोलिक्स थे, ठीक है, उनकी सत्ता जो है वो कायम होती गई। तो उसको अपोज करने के लिए आया प्रोटेस्टेंट। जो खामियां हैं, जो धर्म में खामियां, हमको उसको सुधारनी पड़ेगी। लेकिन जो अभी भी पुराने ख्यालात, जो ऑर्थोडॉक्स मतलब रूढ़िवादी, उसमें तो उनको कहते हैं हम ऑर्थोडॉक्स। और ये ऑर्थोडॉक्स चर्च जो है वो ईस्ट, ईस्टर्न यूरोप में बहुत ज़्यादा उनकी अभी भी आधिपत्यता जो है वो कायम है। तो यहाँ पे जो फादर है, क्या नाम उनका, पेट्रियार्क किरिल करके कुछ नाम तो किरिल है, पेट्रियार्क है कि कुछ देख लीजिएगा। तो उन्होंने vladimir putin से रिक्वेस्ट की कि महाराज क्रिसमस आ रहा है। आप बोलेंगे सर 25 दिसंबर को क्रिसमस है। नहीं बेटा, ऑर्थोडॉक्स देखिए कैलेंडर अलग अलग होते हैं, तो ऑर्थोडॉक्स चर्च का जो क्रिसमस है वो 6 जनवरी को आता है, मतलब 7 जनवरी को। तो अब वही है कि 25 दिसंबर को नहीं, हम इस दिन वैसे vladimir putin चाहें तो कभी भी क्रिसमस मना सकते हैं, ठीक है, वो डिक्टेटर हैं एक तरीके से। तो अभी क्या है, तो रशिया ने ये बोल दिया है। तो अब यहाँ पे जब इन्होंने रिक्वेस्ट की, इन्होंने vladimir putin ने रिक्वेस्ट को ऑनर किया और इतने टाइम बाद 10 महीनों बाद ceasefire अनाउंस किया है। जब हजारों लोग मर गए हैं, एक दिन भी युद्ध नहीं रुका, एक दिन भी, लेकिन अब युद्ध को रोक दिया गया है। अब इससे क्या नतीजे निकलते हैं? सबसे पहले क्या vladimir putin युद्ध रोकेंगे? Will he stop the war? क्योंकि हर कोई यही चाह रहा है। जर्मनी कह रहा था, जर्मनी ने बोला है कि अगर इनको वॉर को स्टॉप करना होता तो ये अपने सोल्जर्स को ही वापस बुला लेते, बट ऐसा तो है नहीं। बट भाई vladimir putin ने भी साफ बोल दिया कि देखो ऐसा है यार, हम सिंपल एक बात बता रहे हैं कि हमसे क्रिसमस के लिए ही 36 घंटे का ceasefire, क्योंकि ईस्टर्न जो हमारा मतलब जो रशिया है, ठीक है, जहां पे ये सेलिब्रेशन होगा, तो वो वहां पे पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है, मतलब एक तरीके से वहां पे अटैक जैसी स्थिति बन सकती है, तो हम नहीं चाहते कि कुछ ऐसा हो। Ukraine ने बोला है, व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने, कि झूठ बोल रहे हैं ये, ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ नाटक है। इनफैक्ट ये जो चर्च है ये प्रोपेगेंडा जो है वो फैलाता है, जो vladimir putin बोलते हैं वही करता है। और हो सकता है कि vladimir putin नहीं बोला हो, क्यों? क्योंकि भाई ये आर्म्स एम्यूनिशन को वापस लेके आएंगे, थोड़ा सा वक्त भी चाहिए ना, सेना को थोड़ा सा वक्त भी चाहिए। हम सबको पता है रशिया में गुस्से का माहौल है, Ukraine में भी हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हैं।
डॉनबास रीजन में व्लादिमीर ज़ेलेंस्की कह रही है कि डॉनबास और बाकी जगह जहां पे ऑलरेडी रशियन रिबल्स तैनात थे वहां पे हमारा अपर हैंड है, हम वहां पे तगड़े तरीके से वार कर रहे हैं और रशिया कुछ भी नहीं कर पा रहा है। तो रशिया रीऑर्गेनाइज करने के लिए एक तरीके से उसने ceasefire को अनाउंस किया है, उसका कोई मोटिव नहीं है। ये वही रशिया, वही vladimir putin है जो चर्च पे, चर्च तो छोड़ ही दीजिए आप, जो स्कूलों पे, जो हॉस्पिटल्स पे और कहीं पे भी ये बम बरसा देते हैं। तो ऐसा तो है नहीं कि vladimir putin बहुत ज़्यादा धार्मिक है। अब vladimir putin भाई, उन्होंने ज़्यादा इस पर जवाब तो दिया नहीं है, बट ज़्यादातर देशों ने इसको डिसमिस किया है, ठीक है। और जो रिसेप तैयब अर्दोगान है, अजीब बात यह है कि देखिए रिसेप तैयब अर्दोगान टर्की के राष्ट्रपति हैं और <laughs> टर्की के राष्ट्रपति है, पाकिस्तान ने बोला कि उनको नोबेल पीस प्राइज दे दो। क्यों? क्योंकि वो कश्मीर मुद्दे को पूरे दुनिया में इकलौता टर्की ही ऐसा देश है, बड़ा देश जो कश्मीर मुद्दे पे पाकिस्तान का साथ देता है। अब देखिए रिसेप तैयब अर्दोगान टर्की को एक पता नहीं कौन से राह में, अंधकार राह में घसीटते जा रहे हैं। कभी कुर्दों से वो दुश्मनी ले रहे हैं, कभी लोगों को वो बोल रहे हैं कि हमको तो ऑटोमन एम्पायर जैसा अपना पूरा साम्राज्य खड़ा करना है। तो जैसा टर्की था वैसा रह नहीं गया, एक्सट्रीमिज्म वहां पे बहुत ज़्यादा आ गया है। तो रिसेप तैयब अर्दोगान ने ये बोला है Ukraine रशिया से कि यूनिलेटरल, और Ukraine से भी बोला है Ukraine से कि यूनिलेटरल ceasefire जो है आप अनाउंस कर दीजिए। बट यहाँ पे ceasefire, व्लादिमीर ज़ेलेंस्की बोल रहे हैं कि ceasefire बस हमको ट्रिक करने के लिए है कि हम हमला रोक दें और ये वापस तरीके से हमला करें। तो इसमें बहुत बड़ी गड़बड़ है, ये रशिया की प्रॉपर स्ट्रैटेजी है। देखिए सिंपल सी बात है कि Ukraine की भी गलतियां बहुत ज़्यादा रही हैं, युद्ध तो होता जा रहा है, बट इसमें अब कौन ज़्यादा दिक्कत में है? रशिया डेफिनेटली, क्योंकि रशिया के प्लान्स फेल होते जा रहे हैं लगातार। और अब तो ये हो रहा है ना कि अगर युद्ध नहीं रुका, क्योंकि अभी देखिए अभी Ukraine ने मिसाइल मारी तो रशिया के तिहत्तर जो ट्रूप्स है वो मारे गए, 73 से ज्यादा ट्रूप्स जो है वो मारे गए, और ये बहुत बड़ा हमला था। बाद में इसकी पुष्टि भी हुई। स्नेक आइलैंड जो है रशिया <clears throat> रशिया से छीन लिया, खेरसोन रशिया से छीन लिया, एक के बाद एक डिफीट जो है वो रशिया झेलता जा रहा है। क्यों? अमेरिका और ब्रिटेन की मदद से। अमेरिका का जो, अमेरिका ने जो मिसाइल्स दी हैं और रशिया ने जो उनको सिस्टम दिया है, जो ट्रैकिंग सिस्टम दिया है, उसने कमाल कर दिया है। <clears throat> तो इसीलिए रशिया के कहीं ना कहीं हौसले थोड़े पस्त भी पड़ते जा रहे हैं और ये भी आशंका बताई जा रही है कि ऐसा ना हो कि रशिया न्यूक्लियर वेपन्स का यूज कर दे। हालांकि रशिया टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन का यूज करेगा, ठीक है, टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन पूरे शहर को बर्बाद नहीं करेंगे, वो कुछ पर्टिकुलर एरिया को बर्बाद करते हैं, ठीक है, किसी ट्रूप्स को खत्म करते हैं, बट फिर भी न्यूक्लियर रेडिएशन हम सबको पता है कि फैलने का तो खतरा ही है। फिर अभी जैपो, वो उसका एक तो नाम बड़ा अजीब है, ज़ापोरिज़िया जो पावर प्लांट था, न्यूक्लियर पावर प्लांट जो Ukraine में था, उस पर भी लगातार रेडिएशन लीक हो रहा था और वो भी खतरा था कि कहीं ऐसा ना हो कि हमले में वही उड़ जाए और फिर से रेडिएशन वो 1985 वाली स्थिति जो है वो पैदा हो जाए। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो भले ही Ukraine ने सीज, रशिया ने ceasefire अनाउंस किया है 36 घंटे के लिए, लेकिन बाकी देश यही कह रहे हैं कि देखिए सब बेकार है, ऐसा कोई ceasefire और कुछ नहीं है। भारत की अगर बात करें रशिया अभी भी भारत के साथ है। देखिए, हमको तो, हमारी तो मजबूरी है रशिया के साथ रहना, चाहे कुछ भी हो जाए। Ukraine ने कभी भारत का साथ नहीं दिया, कभी भी। रशिया ने हमेशा भारत का साथ दिया है, चाहे कुछ भी हो, रशिया ने भारत का साथ दिया है। भारत एक बहुत ही अच्छी स्थिति में है, वो Ukraine से भी बात करता है, वो रशिया से भी बात करता है, दोनों को ही समझाता है और उसके बाद चुपचाप कहता है कि ठीक है, अब हमने बातें बोल दी हैं, इसका सोल्यूशन पीस है, बाकी आप दोनों के ऊपर है। सही बात है, 1987 जब भारत श्रीलंका चला गया था, हम सबको पता है 1987 में क्या हुआ था, उसका जो अंजाम था, एक तो हमारी फोर्सेस, पीस कीपिंग फोर्सेस वापस आई, क्योंकि उस समय भारत ने इंटरनल मैटर पे दखल अंदाजी कर दी थी जो कि बहुत सेंसिटिव था। तब से भारत बचता आया है कि ज्यादा इंटरनल मैटर्स देश है उनका मैटर है, वो सुलझा लेंगे, हम ज्यादा इस पे ना कूदे वरना कुछ भी हो जाएगा। तो ये लेक्चर था, I hope आप समझे होंगे। यही एक बहुत बड़ी न्यूज थी, मुझे लगा आपको पता होनी चाहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.